अध्याइनो परम गुहिय ज्यान श्री भगवान ने कहा हे अर्जुन चुंकि तुम मुझसे कभी ईश्या नहीं करते इसलिए मैं तुमें यह परम गुहिय ज्यान तथा अनुभूती बतलाऊंगा जिसे जानकर तुम संसार के सारे क्लेशों से मुक्त हो जाओगे यह ज्यान सब विद्याओं का राजा है जो समस्त रहस्यों में सरवाधिक गोपनिय है यह परम शुद्ध है और चुंकि यह आत्मा की प्रत्यक्ष अनुभूती कराने वाला है अतह यह धर्म का सिध्धान्त है यह अविनाशी है और अत्यंत सुखपूरवक संपन्न किया जाता है यह परंतब जो लोग भक्ती में शद्धा नहीं रखते वे मुझे प्राप्त नहीं कर पाते अतह वे इस भोते जगत में जन्मम्रत्य के मार्ग पर वापिस आते रहते है यह संपूर्ण जगत मेरे अव्यक्त रूप द्वारा व्याप्त है समस्त जीव मुझे है किन्तु मैं उन्में नहीं हूँ तथा पी मेरे द्वारा उत्पन सारी वस्तुएं मुझे में इस्थित नहीं रहती जरा मेरे योग ऐश्वर्य को देखो यद्यपी मैं समस्त जीवों का पालक हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ लेकिन मैं इस विराठ पिव्यक्ति का अंश नहीं हूँ क्योंकि मैं स्रष्टि का कारण स्वरूप हूँ जिस प्रकार सर्वत्र प्रवहमान प्रबलवायू सदैवाकाश में इस्थित रहती है उसी प्रकार समस्त उत्पन प्राणियों को मुझ में इस्थित जानो हेकुंति पुत्र कल्प कांत होने पर सारे प्राणी मेरी प्रकृति में प्रवेश करते हैं और अन्यकल्ब के आरंब होने पर मैं उन्हें अपनी शक्ती से पुन्हें उत्पन करता हूँ संपूर्ण विराट जगत मेरे अधीन है यह मेरी इच्छा से बारंबार सतह प्रकट होता रहता है और मेरी ही इच्छा से अंत में विनश्ट होता है हे धनन्जय यह सारे कर्म मुझे नहीं बांध पाते हैं मैं उदासीन की भाती इन सारे भौतिक कर्मों से सदय विरक्त रहता हूँ हे कुन्ति पुत्र यह भौतिक प्रकटी मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अधिव्चता में कार्य करती है जिससे सारे चर तथा अचर प्राणी उत्पन्न होते हैं इसके शासन में यह जगत बारंबार सजित और विनश्ट होता रहता है जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूँ तो मूर्ख मेरा उपहास करते हैं वे मुझ परमेश्वर के दिव्य सभाव को नहीं जानते जो लोग इस प्रकार मोहगरस्थ होते हैं वे आसुरी तथा नासिक विचारों के प्रतियाक्रश्ट रहते हैं इस मोहगरस्थ तवस्था में उनकी मुक्तियाशा, उनके सकामकर्म तथा ज्यान का नुशीलन सभी निश्वल हो जाते हैं हे पार्थ मोहमुक्त महात्मजन दैवी प्रकृती के संरक्षन में रहते हैं वे पूर्णतह भक्ति में निमगन रहते हैं क्योंकि वे मुझे आदी तथा विनाशी भगवान के रूप में जानते हैं ये महात्मा मेरी महिमा का नित्य कीर्टन करते हुए दड़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए मुझे नमस्कार करते हुए भक्ति भाव से निरंतर मेरी पूजा करते हैं अन्य लोग जो ग्यान के अनुशिलन द्वारा यग्य में लगे रहते हैं वे भगवान की पूजा उनके अद्वय रूप में विविद रूपों में तथा विश्वय रूप में करते हैं किन्तु मैं ही कर्मकांड मैं ही यग्य पितुरों को दिया जाने वाला तरपण, आउशधि, दिव्य ध्वनी, घी, अगनी तता आहुती हूँ मैं इस ब्रह्मान का पिता, माता, आश्रय तता पिता मह हूँ मैं गे, शुद्धी करता तता ओंकार हूँ मैं रिगवेद, सामवेद तथा यजुर्वेद भी हूँ मैं ही लक्षय, पालन करता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरणिस्थली तथा त्यंत प्रिय मित्र हूँ मैं सृष्टी तथा प्रलय, सबका आधार, आश्रय तथा आविनाशी बीज भी हूँ हे अर्जुन, मैं हिताप प्रदान करता हूँ, और वर्षा को रोगता तथा लाता हूँ, मैं अम्रत्य हूँ और साक्षात मृत्यू भी हूँ, आत्मा तथा पदार्थ दोनों मुझही में हैं जो वेदू का ध्यन करते तथा सोमरस का पान करते हैं, वे स्वर्ग प्राप्ति की गवेशना करते हुए अप्रित्यक्ष रूप से मेरी पुजा करते हैं वे पाप कर्मों से शुद्ध होकर इंद्र के पवित्र स्वर्गिक धाम में जन्म लेते हैं जहां वे देवताओं का सा आनंद भोगते हैं इस प्रकार जब वे विस्तित स्वर्गिक इंद्रिय सुप को भोग लेते हैं और उनके पुन्य कर्मों के फल शीन हो जाते हैं तो वे इस मृत्यु लोक में पुन्ह लोटाते हैं। इस प्रकार जो तीनों वेदों के सिध्धानतों में दड़ रहकर इंद्रिय सुप की गवेशना करते हैं उन्हें जन्म मृत्यु का चक्र ही मिल पाता है। किन्तु जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य सरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी पुजा करते हैं। उनकी जो आवशकताएं होती हैं उन्हें मैं पूरा करता हूँ और जो कुछ उनके पास है उसकी रक्षा करता हूँ। एक उन्ति पुत्र जो लोग अन्य देवताओं के भक्त हैं और उनकी शद्धा पूर्वक पुजा करते हैं। वास्तव में वे भी मेरी ही पुजा करते हैं किन्तु वे यह तुटी पूर्वक धंसे करते हैं। मैं ही समस्त्य यग्यों का एक मात्र भोकता तथा स्वामी हूँ। अत्य है जो लोग मेरे वास्तविक दिव्यस वभाव को नहीं पहचान पाते हैं। और जो मेरी पुजा करते हैं वे मेरे साथ निवास करते हैं। यदि कोई प्रेम ततह भक्ती के साथ मुझे पत्र, पुष्प, फल या जल प्रदान करता है, तो मैं उसे स्विकार करता हूँ। हे कुंति पुत्र तुम जो कुछ करते हो जो कुछ खाते हो जो कुछ अर्पित करते हो या दान देते हो और जो भी तपस्या करते हो उसे मुझे अर्पित करते हुए करो इस तरहे तुम कर्म के बंधन तथा इसके शुभाशुब फलों से मुक्त हो सकोगे इस सन्यास योग मे अपने चित्त को इस्थिर करके तुम मुक्त होकर मेरे पास आ सकोगे मैं नै तो किसी से द्वेश करता हूँ नहीं किसी के साथ पक्षपात करता हूँ मैं सबों के लिए संभाव हूँ किन्तु जो भी भक्ति पूर्वक मेरी सेवा करता है वह मेरा मित्र है, मुझ में इस्थित रहता है और मैं भी उसका मित्र हूँ यदि कोई जगन्य से जगन्य कर्म करता है किन्तु यदि वह भक्ति में रत रहता है तो उसे साधू मानना चाहिए क्योंकि वह अपने संकल्प में अडिक रहता है वह तुरंत धर्मात्मा बन जाता है और इस्थाई शान्ति को प्राप्त होता है हे कुंति पुत्र निडर होकर घोशना कर दो कि मेरे भक्त का कभी विनाश नहीं होता है हे पार्ट जो लोग मेरी शरण ग्रहन करते हैं वे भले ही निम्न जन्मा इस्त्री वैश्य तता शूद्र क्यों नहों वे परमधाम को प्राप्त करते हैं फिर धर्मात्मा ब्रहमनों भक्तों तता राज रिश्यों के लिए तो कहना ही क्या है अतै इस शनिक दुख में संसार में आ जाने पर मेरी प्रेमा भक्ति में अपने आप को लगाओ अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ मेरे भक्त बनो मुझे नमस्कार करो और मेरी ही पूजा करो इस प्रकार मुझ में पूर्ण तयात तरलीन होने पर तुम निश्चित रूप से मुझ को प्राप्त होगे